बच्चों, आज जो हमारा विषय है ये है भारत की संरचना एवं भू आकृति विज्ञान। संरचना का तात्पर्य भूगर्भ की स्थिति से है। बच्चों, आपने देखा होगा कि कई प्रकार की मिट्टियां पाई जाती है। मिट्टियों का स्वरूप भिन्न भिन्न होता है। कई प्रकार की चट्टानें पाई जाती है। अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग चट्टानें क्यों मिलती है? कहीं-कहीं पर चट्टानों का जमाव एक के ऊपर एक देखने को मिलता है। भिन्न-भिन्न चट्टानों में पाए जाने वाले खनिजों में भिन्नताएं हैं। कहीं पर कोयला मिल रहा है, कहीं लोहा, कहीं पेट्रोलियम मिल रहा है, कहीं बॉक्साइट। तो ये जो भिन्नताएं हैं यह क्यों हैं? ये हमारे लिए वास्तव में एक कौतूहल का विषय है और इसी के कारण आज हम इसके समाधान के लिए जो अध्ययन करेंगे इसे हम कहते हैं भूगर्भिक संरचना या संरचना। स्ट्रक्चर या जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर, संरचना क्या है? संरचना का तात्पर्य है कि भारत में जो हम विभिन्न क्षेत्र देखते हैं, एक तरफ प्रायद्वीपीय भारत है तो एक तरफ गंगा सिंधु का मैदान है और उत्तर में हिमालय का विशाल पर्वत है। इनमें बहुत सी भिन्नताएं हैं। जैसे हम उसकी प्रादेशिक भिन्नता को देखते हैं वैसे ही उसकी भौतिक भिन्नताएं भी है, उसका भूगर्भ भी भिन्न है और इसी का अध्ययन आज हम करेंगे। बच्चों, हम जानते हैं कि हिमालय की उत्पत्ति आज से सात करोड़ वर्ष पूर्व से प्रारंभ हुई और उसके बाद हिमालय बना है। हिमालय बनने के बाद मध्य का जो गर्त था, यहाँ पर बड़ी नदियों ने जलोढ़क जमा किए थे और उसके कारण जो मैदान है उत्तर भारत का यह विकसित हुआ है। लेकिन जो भारत में दक्षिण का पठार है, जिसको हम दक्कन ट्रेप कहते हैं, यह संपूर्ण पठार बहुत ही प्राचीन भूखंड है। कितना प्राचीन हो सकता है?
तो ये हम जानते हैं कि जब पेंजिया और पेंथालासा ये महाद्वीप और महासागर का हिस्सा था तो उस समय पेंजिया के जो दो हिस्से हुआ करते थे, ऊपरी भाग को अंगारा लैंड और दक्षिण को गोंडवाना लैंड कहते हैं। ये हमने इसके पहले की क्लास में पढ़ा है। तो ये जो गोंडवाना लैंड है, इस गोंडवाना लैंड का ही एक हिस्सा भारत के दक्कन के पठार के रूप में आज हम इसे देख रहे हैं। दक्कन का पठार सबसे प्राचीन है। तो भारत की जो संरचना है, इस संरचना को हम तीन भागों में बांटते हैं। सबसे पहले हम अध्ययन करेंगे प्रायद्वीपीय खंड का या दक्कन के पठार का। दूसरा अध्ययन का क्षेत्र होगा हिमालय एवं संबंधित पर्वतमालाएं। और तीसरा जो क्षेत्र है ये गंगा, सिंधु और ब्रह्मपुत्र का मैदान। इस प्रकार से हम भूगर्भिक संरचना का तीन भागों में बांट करके अध्ययन करेंगे। सबसे पहले आप देखेंगे बच्चों, प्रायद्वीपीय खंड क्या है। भारत का जो मध्यवर्ती भाग है यह प्रायद्वीपीय भारत खंड कहलाता है। इस प्रायद्वीपीय खंड को दक्कन के पठार के नाम से भी हम जानते हैं। ये जो दक्कन का पठार है या प्रायद्वीपीय भारत का जो निर्माण हुआ है, यह निर्माण बहुत लंबे काल तक चलता रहा है। यानी हम कह सकते हैं कि पृथ्वी की उत्पत्ति के समय से आज हम जो पृथ्वी के इतिहास के बारे में जानते हैं, आज से लगभग 60 करोड़ वर्ष पूर्व तक की जानकारी हमें उपलब्ध है, लेकिन उसके पहले की जानकारी जो हमें उपलब्ध नहीं है, उस समय से भारत के इस दक्कन के पठार का इतिहास जुड़ा हुआ है। यह जो प्रायद्वीपीय खंड है, यदि हम इसके निर्माण प्रक्रिया को देखें तो इसकी निर्माण प्रक्रियाएं लगभग सात अवस्थाओं में पूर्ण होती है। सबसे पहली अवस्था जो है, इसे हम प्री कैम्ब्रियन युग या जहाँ तक हम पहुँच चुके हैं पुराजीवी महाकल्प के पहले का जो समय है, जिसे हम पूर्व कैम्ब्रियन युग कहते हैं। इस युग में प्रायद्वीपीय भारत के जो पूर्व का भाग था ये काफ़ी विस्तृत हुआ था और उसके साथ ही बुंदेलखंड का भी विकास हुआ था। इस समय बुंदेलखंड में ग्रेनाइट और नाइस चट्टानों का फैलाव देखने को मिला था। यानी हम जहाँ तक भूवैज्ञानिक अध्ययन में पहुँचे उसके भी पहले ग्रेनाइट और नाइस चट्टानें जो है ये इस क्षेत्र में पहले से ही विद्यमान थी।
सतत रूप से ज्वालामुखी विस्फोट हो रहे थे और आग्नेय क्रिया निरंतर चली जा रही थी। उसके फलस्वरूप ग्रेनाइट और नाइस चट्टानें तो बनी, लेकिन अत्यधिक ताप और दाब के कारण इन चट्टानों में रूपांतरण भी हो रहा था, कायांतरण हो रहा था और ये कायांतरण निरंतर चल रहा था और उसके फलस्वरूप उस समय चट्टानों के रूपांतरण, कायांतरण के जो निशान है वो आज भी हमें देखने को मिलते हैं। इसी समय अरावली और धारवाड़ के क्षेत्रों का भी निर्माण हुआ है। तो यह प्रारंभिक अवस्था थी, पुराजीवी महाकल्प के पहले की अवस्था थी, जिसको हम आद्य महाकल्प भी कहते हैं। बहुत प्राचीन स्थिति थी। इसके बाद जो दूसरा चरण हम देखते हैं, जिसमें धरातली विषमताएँ बहुत जो अधिक हो गई थी, प्रारंभिक अवस्था में जो ज्वालामुखी विस्फोट हो रहे थे और चट्टानों का कायांतरण हो रहा था, तो वो जो धरातली विषमताएँ हैं, इन विषमताओं में काफ़ी स्थिरीकरण आ गया था। और इसी स्थिरीकरण के फलस्वरूप जो धरातल है, इसमें समतलीकरण की प्रक्रिया निरंतर हो रही थी। जो अवसाद है, इनका चूर्णीकरण यानी अवसाद टूट टूट रहे थे, उनका चट्टानों का चूर्ण बन रहा था और अवसाद जो है ये सिकुड़ते चले जा रहे थे। बिंजावर में आज भी उसका उदाहरण देखने को मिलता है। इस प्रकार से इस समय भी ज्वालामुखी का निरंतर उद्गार हो रहा था और आग्नेय चट्टानों का विकास निरंतर हो रहा था। तीसरे चरण में हम देखते हैं कि धारवाड़ और अरावली का क्षेत्र जो है यह विकसित हुआ था। धारवाड़ और अरावली जो कि इसके पहले विकसित हो रहे थे, इनका विकास और भी अधिक हुआ और इसमें अपरदन की क्रियाएँ प्रारंभ हो गई थी। और इनके अपरदन के कारण जो अवसाद थे वो इसके आसपास के जो महाखड्ड थे, जो गहरे क्षेत्र थे, इन क्षेत्रों में ये अवसाद निरंतर जमा होने लग गए थे। प्रारंभ में जब ये अवसाद जमा हुए थे तो उस समय यह संपूर्ण क्षेत्र जो था वो महासागर के अंतर्गत था और इस महासागर में इन अवसादों का जमाव हो रहा था। तो जमाव की जो प्रक्रिया है वो इस प्रकार से हुई कि प्रारंभ में कड़प्पा क्रम की चट्टानों का जमाव हुआ और उसके बाद विंध्यन क्रम की चट्टानें कड़प्पा के ऊपर में आई थी। जैसा बताया कि ये कहाँ पर जमा हुए हैं, ये सागर में जमा हुए, क्योंकि उस समय यह संपूर्ण क्षेत्र सागर था और इन अवसादों का निरंतर जमाव हो रहा था। और यह जमाव ऐसा माना जाता है कि लगभग 6000 मीटर का यह जमाव हुआ है। तो पहले नीचे में कड़प्पा क्रम की चट्टानें हुई है और इसके अंतर्गत स्लेट, क्वार्ट्जाइट और चूना पत्थर का जमाव हुआ है। उसके ऊपर विंध्यन क्रम की चट्टानों का जमाव हुआ है, जिसमें बलुआ पत्थर की अधिकता पाई जाती है और इस प्रकार से ये जमाव जो है निरंतर होते रहे। इसी जमाव के फलस्वरूप कहीं-कहीं पर भ्रंशन, भ्रंशन की संधियां और वलन की स्थिति भी देखने को मिलती है। तो यह तीसरी प्रक्रिया या तीसरी अवस्था थी, तीसरा चरण था। चौथे चरण में लगभग 22 करोड़ वर्ष का जो पीरियड था ये लगभग शांत था, बहुत धीमी क्रियाएं हो रही थी। लेकिन इसके बाद जो परमो कार्बनीकरण की प्रक्रिया हुई उसके फलस्वरूप गोंडवाना की रिफ्ट घाटी में अवसादों का जमाव हुआ है और इस इसी से गोंडवाना बेसिन का निर्माण हुआ और इसी के माध्यम से वर्तमान में जो हम कोयला क्षेत्र देखते हैं ये गोंडवाना के क्षेत्र में देखने को मिलता है। पांचवा जो चरण था, आज से लगभग साढ़े तेईस करोड़ वर्ष पूर्व से लेकर लगभग सात करोड़ वर्ष पूर्व तक का जो समय था, इस समय में भी निरंतर जो घटनाएं घट रही थी, इन घटनाओं में सबसे पहले जो है उच्च गोंडवाना के क्षेत्र का निर्माण हुआ और उससे बेसिन गोंडवाना की बनी है। जबकि दूसरे चरण में गोंडवाना का जो क्षेत्र था, गोंडवाना लैंड का जो क्षेत्र था, यह टूट करके बिखरने लगा था और एक महाखंड जब बिखर गया तो इससे दक्षिणी महाद्वीपों का विस्तार हुआ और उसी में से भारत भूमि जो है दक्कन का क्षेत्र है, यह विकसित हुआ था। और इसके साथ ही हिंद महासागर की रचना हुई, अरब सागर और बंगाल की खाड़ी की का निर्माण हुआ था। इसी काल में विंध्यन की श्रेणी का भी उत्थान हुआ है। इसके बाद जो छठा चरण है, इस चरण में मध्यजीवी महाकल्प यानी आज से लगभग सात करोड़ वर्ष पूर्व की जो स्थिति है, इसके अंत में निरंतर ज्वालामुखी का उद्गार हो रहा था। ये ज्वालामुखी जो है वह निरंतर उद्गारित हो रहे थे, लंबे समय तक इसका उद्गार होते रहा और उसके फलस्वरूप लगभग पाँच लाख वर्ग किलोमीटर का एक जो वृहत क्षेत्र था, इस क्षेत्र में लावा जमने लगा था और पूरा क्षेत्र लावा युक्त भूमि के रूप में हो गई थी। यही विस्तृत प्रवाह जो है वर्तमान में हम इसे दक्कन के लावा का पठार या दक्कन ट्रैप के नाम से जानते हैं। और इसका निर्माण वर्तमान में हम देखते हैं कि महाराष्ट्र का क्षेत्र और मालवा के क्षेत्र में इसका काफ़ी विस्तार हुआ है। यह प्रक्रिया जब दक्कन ट्रैप का निर्माण हुआ उस समय से लगभग 10 लाख वर्ष पूर्व तक की जो स्थिति थी, इसमें चूना पत्थर और बलुआ का निक्षेप सबसे अधिक होने लगा था। और इसी क्रम में कई चट्टानों का निर्माण हुआ है, जिन चट्टानों में हम देखते हैं द्वारका संस्तर जो है, आ, नारी क्रम है, फिर कलनूर का क्रम है, इसके अलावा पुरी और पोरबंदर की जो चट्टानें हैं, कर्नूल की जो गुफा है या गोदावरी की घाटी में पाए जाने वाले जो विभिन्न प्रकार के जलोढ़क है और इसके साथ ही लेटेराइट मिट्टी का निर्माण, यह इस दक्कन ट्रैप की अंतिम अवस्था रही है। तो इस प्रकार से ये सात क्रम में जो दक्षिण का जो पठार है या प्रायद्वीपीय खंड है, यह निर्मित हुआ है। वर्तमान संरचना को यदि हम देखें तो प्रायद्वीपीय खंड की जो वर्तमान संरचना है, इसमें कई समूहों को हम अलग-अलग देख करके इसका अध्ययन कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे आद्य समूह की शैली। आद्य समूह की शैली जो है, इसमें रवेदार शैली प्रमुख है और इसके अंतर्गत मुख्य रूप से ग्रेनाइट और नाइस चट्टानें आती है। संपूर्ण प्रायद्वीपीय क्षेत्र में इसका विस्तार है और ये जो क्षेत्र है पूर्व में बघेलखंड से लेकर के यह प्रारंभ होता है। इसकी जो चट्टाने हैं, इसमें बुंदेलखंड के क्षेत्र में नाइस की चट्टानें और नीलगिरी के क्षेत्र में नाइस और शिष्ट चट्टानें जो है यह पाई जाती है। यहाँ की संरचना बहुत ही जटिल लेकिन स्थूल प्रकार की है और इस क्षेत्र में वलन और भ्रंशन सर्वाधिक देखने को मिलते हैं। दूसरा जो समूह है इसे हम कहते हैं धारवाड़ समूह। धारवाड़ समूह नाइस और शिष्ट चट्टानों के अवसादों से निर्मित होता है। यहाँ पर मुख्य रूप से जो हम वर्तमान क्षेत्र देखते हैं जिसमें केरल, महाराष्ट्र, राजस्थान, झारखंड, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और कश्मीर के क्षेत्र में यह धारवाड़ समूह विस्तृत देखा गया है। यहाँ पर आग्नेय चट्टान और अवसादी चट्टानों का वर्तमान में कायांतरण रूप देखने को मिलता है। धारवाड़ चट्टानों को दो भागों में बांटा गया है। निम्न धारवाड़ जिसके अंतर्गत जो प्रमुख चट्टानें पाई जाती है, इसमें हार्नब्लेंड, क्लोराइट और ग्रेनाइट की चट्टानें प्रमुख है। जबकि मध्य धारवाड़ का जो क्षेत्र है, इस क्षेत्र में जो प्रमुख चट्टानें हैं इसमें माइका, क्वार्ट्जाइट, स्लेट, शिष्ट, लौहयुक्त शैलें और चूना युक्त शैलों का क्षेत्र ज़्यादा व्यापक है। जो उच्च धारवाड़ का क्षेत्र है इसके अंतर्गत क्वार्ट्जाइट, स्लेट, लौहयुक्त शैलें, कांग्लोमरेट और आर्गिलाइट की जो चट्टानें हैं यह प्रमुख रूप से पाई जाती है। यह संपूर्ण क्षेत्र, ये जो धारवाड़ का क्षेत्र है, ये खनिजों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है और इस क्षेत्र में पाए जाने वाले जो खनिज, जैसे कि मैंने चट्टानों का उल्लेख किया है कि इसमें सोना, मैंगनीज, अभ्रक, लोहा, तांबा, क्रोमियम, टंगस्टन, हीरा, स्लेट और संगमरमर जैसे महत्वपूर्ण खनिज इस क्षेत्र में पाए जाते हैं। अगला जो क्रम है यह है कड़प्पा समूह की चट्टानें। धारवाड़ समूह के ऊपर में अवसादों का जो कायांतरण हुआ था और उस कायांतरण के फलस्वरूप ये कड़प्पा समूह की चट्टानों का निर्माण हुआ है। इसके अंतर्गत जो प्रमुख चट्टानें पाई जाती है इसमें शैल, स्लेट, क्वार्ट्जाइट और चूना पत्थर यह प्रमुख है।
यह जो श्रेणी कड़प्पा श्रेणी, इसमें रायपुर श्रेणी में लगभग 600 मीटर की मोटाई वाला चूना पत्थर का संस्तर पाया जाता है। जबकि जो चंद्रपुर श्रेणी है, इस श्रेणी में क्वार्ट्जाइट और सैंडस्टोन बलुआ पत्थर ये सर्वाधिक देखने को मिलता है। यहाँ की जो प्रमुख नदियाँ हैं कड़प्पा समूह के क्षेत्र की, इसमें महानदी बेसिन, कृष्णा, पेनर की घाटी, गोदावरी की घाटी प्रमुख है और इसके अलावा दिल्ली की श्रेणी और जो राजमहल का जो क्षेत्र है, इसमें उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश का क्षेत्र आता है। यह संपूर्ण क्षेत्र इसमें सम्मिलित किया जाता है। कहीं कहीं पर इसी कड़प्पा समूह में लौह अयस्क, मैंगनीज भी पाया जाता है। इसके अलावा एस्बेस्टस, संगमरमर, जैस्पर, रूटीराइट और निकल जैसी खनिजों का भी यहाँ पर जमाव देखने को मिलता है। अगला जो क्रम है यह है विंध्यन समूह। विंध्यन समूह के अंतर्गत यह समूह जो है कड़प्पा के ऊपर में पाया जाता है और लगभग पैंतालीस हजार मीटर का मोटा निक्षेप यहाँ पे देखने को मिलता है। इसमें, इस निक्षेप में बलुआ पत्थर और चूने के पत्थर की प्रधानता है। इसका जो विस्तार है विंध्यन समूह का, ये चित्तौड़गढ़ से रोहतास तक यह विंध्यन समूह फैला हुआ है। लगभग एक लाख वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है। यहाँ पर पन्ना आ, का जो क्षेत्र है और आ, गोलकुंडा का जो क्षेत्र है, यहाँ से हीरा भी प्राप्त किया जाता है। तो ये पन्ना और गोलकुंडा, ये दोनों क्षेत्र हीरा के लिए विख्यात है। अगला समूह है, इसे हम गोंडवाना समूह कहते हैं। गोंडवाना समूह कार्बनीफेरस युग से जुरासिक युग तक अवसादों से बनी जो शैलें हैं, इन शैलों में मुख्य रूप से बलुआ पत्थर, शेल और मिट्टी के संस्तर पाए जाते हैं। मुख्यतः दामोदर, बाराकार, धारवाड़ समूह के ऊपर में अवसादों का जो कायांतरण हुआ था और उस कायांतरण के फलस्वरूप ये कड़प्पा समूह की चट्टानों का निर्माण हुआ है। इसके अंतर्गत जो प्रमुख चट्टानें पाई जाती है, इसमें शैल, स्लेट, क्वार्ट्जाइट और चूना पत्थर यह प्रमुख है। यह जो श्रेणी कड़प्पा श्रेणी, इसमें रायपुर श्रेणी में लगभग 600 मीटर की मोटाई वाला चूना पत्थर का संस्तर पाया जाता है। जबकि चंद्रपुर श्रेणी है, इस श्रेणी में क्वार्ट्जाइट और सैंडस्टोन बलुआ पत्थर ये सर्वाधिक देखने को मिलता है। यहाँ की जो प्रमुख नदियाँ हैं कड़प्पा समूह के क्षेत्र की, इसमें महानदी बेसिन, कृष्णा, पेनर की घाटी, गोदावरी की घाटी प्रमुख है और इसके अलावा दिल्ली की श्रेणी और जो राजमहल का जो क्षेत्र है, इसमें उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश का क्षेत्र आता है। यह संपूर्ण क्षेत्र इसमें सम्मिलित किया जाता है। कहीं कहीं पर इसी कड़प्पा समूह में लौह अयस्क, मैंगनीज भी पाया जाता है। इसके अलावा एस्बेस्टस, संगमरमर, जैस्पर, रूटीराइट और निकल जैसी खनिजों का भी यहाँ पर जमाव देखने को मिलता है। अगला जो क्रम है यह है विंध्यन समूह। विंध्यन समूह के अंतर्गत यह समूह जो है कड़प्पा के ऊपर में पाया जाता है और लगभग पैंतालीस हजार मीटर का मोटा निक्षेप यहाँ पे देखने को मिलता है। इसमें, इस निक्षेप में बलुआ पत्थर और चूने के पत्थर की प्रधानता है। इसका जो विस्तार है विंध्यन समूह का, ये चित्तौड़गढ़ से रोहतास तक यह विंध्यन समूह फैला हुआ है। लगभग एक लाख वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है। यहाँ पर पन्ना आ, का जो क्षेत्र है और आ, गोलकुंडा का जो क्षेत्र है, यहाँ से हीरा भी प्राप्त किया जाता है। तो ये पन्ना और गोलकुंडा, ये दोनों क्षेत्र हीरा के लिए विख्यात है। अगला समूह है, इसे हम गोंडवाना समूह कहते हैं। गोंडवाना समूह कार्बनीफेरस युग से जुरासिक युग तक अवसादों से बनी जो शैलें हैं, इन शैलों में मुख्य रूप से बलुआ पत्थर, शेल और मिट्टी के संस्तर पाए जाते हैं।
मुख्यतः दामोदर, बाराकार, महानदी, गोदावरी के क्षेत्र में यह जो गोंडवाना समूह है यह फैला हुआ है। इसमें राजमहल, सतपुड़ा की पहाड़ी, उड़ीसा और मध्य प्रदेश में भी यह क्षेत्र फैला हुआ है। दामोदर श्रेणी के क्षेत्र में जो रानीगंज है, इसी क्षेत्र के अंतर्गत आता है, जहाँ पर भारत का लगभग 90 प्रतिशत लोहा व्याप्त है। यह संपूर्ण क्षेत्र यही गोंडवाना समूह के अंतर्गत आता है। अगला जो समूह है इसको हम दक्षिणी लावा का क्षेत्र कहते हैं। ज्वालामुखी के उद्गार के फलस्वरूप इस संपूर्ण क्षेत्र में बेसाल्ट का जमा हो गया है। लगभग उत्तर पश्चिम में यदि हम देखें तो लगभग 3000 मीटर में और दक्षिण में लगभग 700 मीटर के क्षेत्र में, कच्छ के रन में लगभग 800 मीटर के क्षेत्र में और अमरकंटक में लगभग 200 मीटर के क्षेत्र में बेसाल्ट का जमाव देखने को मिलता है। यहाँ पर कच्छ से लेकर के काठियावाड़ के दक्षिण पूर्वी तट तक क्रिटेशियस युग के समय जो समुद्र के जमाव है उसके अवशेष भी यहाँ देखने को मिलते हैं। तो बच्चों, ये जो प्रायद्वीपीय खंड है यह हमारे देश का न केवल प्राचीन क्षेत्र है बल्कि सभी प्रकार के खनिजों से यह युक्त है और ये इतने श्रेणियों में यह बटा हुआ है। इसके बाद हम दूसरा क्षेत्र देखेंगे तो हिमालय जो कि उत्तर की पर्वत श्रेणी के रूप में है, उसका यदि हम अध्ययन करते हैं तो हिमालय का जो उद्भव हुआ है उसके माध्यम से हम यह जानकारी प्राप्त करते कि यह क्षेत्र ज़्यादा प्राचीन नहीं है। यहाँ पर पाई जाने वाली जो चट्टानें हैं वो नवीन मोड़दार चट्टानें हैं। हिमालय का जो अग्रभाग है यह तृतीय महाकल्प में विकसित हुआ था। इसमें मायोसिन और प्लीस्टोसिन युग की चट्टानें देखने को मिलती है। कार्बनीफेरस युग से लगभग इयोसिन तक इस क्षेत्र में वलन की भी स्थिति देखने को मिल रही है और उसके फलस्वरूप यहाँ पर बहुत से ग्रीवाखंड अत्यधिक वलन के कारण चट्टानें एक के ऊपर एक चढ़ गई थी, जिससे ग्रीवा खंडों का निर्माण हुआ है। यहाँ पर पंजाल के क्रम में ये ग्रीवा खंड के उदाहरण देखने को मिलते हैं। लघु हिमालय में कायांतरण वृहत हिमालय की तुलना में कम हुआ है और इस क्षेत्र में पाई जाने वाली जो प्रमुख चट्टानें हैं, इसमें शेल, स्लेट, क्वार्ट्जाइट और चूना पत्थर प्रमुख है। बच्चों, जो तीसरी श्रेणी है शिवालिक रेंज की। शिवालिक वैसे तो नदियों के जलोढ़क से बना है, क्योंकि जो हिमालय का जो तीव्र ढाल है यह दक्षिण की ओर होने के कारण प्रायः नदियों ने हिमालय को काट काट कर जितने भी जलोढ़क लाए हैं उन जलोढ़क से इस शिवालय शिवालिक के क्षेत्र में यह जलोढ़क जमते चले गए और इसके कारण इस क्षेत्र में मुख्य रूप से बलुआ पत्थर, चीका, संगुटिकाश्म और चूना पत्थर के जमाव हुए हैं। निरंतर जमाव के बाद तीव्र वलन ने इस संपूर्ण क्षेत्र के शैलों को कठोर बना दिया है और ये काफ़ी अब सघन हो गए हैं, जो कि शिवालिक श्रेणी के रूप में जाने जाते हैं। मायोसिन से प्लीस्टोसिन युग तक यह चट्टानें निरंतर बनती रही है।